देखो इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। क्या क्वेश्चन है? How many numbers greater than 1000 but not greater than 4000। मतलब वही बिटवीन 1000 एंड 4000 आपको नंबर चाहिए, ठीक। Are formed with digits. Digits क्या है? 0 1 2 3 4, देखो ये 5 डिजिट्स हैं, है ना। इनसे हमें नंबर चाहिए 1000 से ज़्यादा वाले और 4000 से कम वाले, ठीक है, but not greater than 4000, मतलब हमें 4000 से ज़्यादा के नंबर नहीं चाहिए, है ना। 1000 से बड़े नंबर चाहिए, मतलब 1000 नहीं चाहिए, और not greater than 4000, 4000 से बड़े नंबर नहीं चाहिए, मतलब 4000 चाहिए, मतलब 1000 नहीं चाहिए, 1000 नहीं चाहिए लेकिन 4000 चाहिए, ठीक। डिजिट्स क्या क्या हैं? 0 1 2 3 4। Repetition of digits is allowed, repetition of digit not allowed, है ना। देखो दो केस हैं, तो पहला केस देखते हैं। अब देखो 1000 और 4000 के बीच के जो नंबर हैं, है ना, वो सारे के सारे 4 डिजिट नंबर हैं। ये बात ध्यान दीजिए, 4 डिजिट, ठीक। एक्चुअली 1000 जो है ये 4 डिजिट का पहला ही नंबर है, क्योंकि इससे ठीक पहले आएगा 999 जो 3 डिजिट का हाईएस्ट नंबर होता है। तो 999 के ठीक बाद आएगा 1000 जो कि 4 डिजिट का पहला नंबर होता है। देखो अब इसका मतलब नंबर हमें 4 डिजिट के चाहिए, ठीक। पहले केस में रिपीटिशन अलाउ है, तो देखो अब पहले प्लेस को हम 0 से तो फिल नहीं कर सकते, पहले प्लेस को फिल करने के 3 वेज हो गए, है ना। देखो ध्यान दो, एक्चुअली क्या है, पहले प्लेस पर अगर आपने 4 रख दिया तो जो नंबर बनेंगे वो सारे के सारे 4000 से ज़्यादा हो जाएंगे, है ना। तो इसका मतलब पहले प्लेस पर 4 नहीं रखना, क्योंकि अगर आपने गलती से पहले प्लेस पर 4 रख दिया, फिर आप यहाँ कुछ भी रखें, है ना, मान लो यहाँ 0 रखा, यहाँ 2 रखा, यहाँ 3 और पहले प्लेस पर 4 आ गया, तो वो नंबर ऑब्वियस है 4000 से ज़्यादा हो जाएगा। तो पहला प्लेस जो भर रहे हैं वो या तो 1 या 2 या 3, तो पहले प्लेस को फिल करने के 3 वेज हैं, ध्यान दो, क्योंकि 0 आ नहीं सकता और 4 लाएंगे नहीं, क्योंकि 4 लाएंगे तो वो नंबर एक्चुअली 4000 से ग्रेटर ही हो जाएगा, इसलिए पहले प्लेस को फिल करने के 3 वेज हैं।
रिपीटेशन अलाउ है, इसको फिल करने के 5 प्लेस कोई भी लाइए, इसको फिल करने के 5 वेज, इसको फिल करने के 5 वेज, कोई भी नंबर लाइए, क्योंकि रिपीटेशन अलाउ है, 5 में से कोई लाइए। तो टोटल नंबर कितने बने, 3 into five into five into five, है ना, 3 into five into five into five, देखो क्या हुआ, है ना, 125, तो 375 हुआ। लेकिन देखो ध्यान दो, हमें 1000 नहीं चाहिए, तो एक्चुअली आप रिपीटिशन अलाउ कर रहे हो तो 1000 इन नंबर में शामिल है, क्योंकि आपने कहा या तो यहाँ 1 रखना या 2 रखना या 3 रखना, तो हो सकता पहले प्लेस पर आपने 1 रख दिया हो। इसको फिल करने के 5 वेज, इन पांचों में से कोई एक, हो सकता है यहाँ 0 आ गया हो, हो सकता है यहाँ भी 0 आ गया हो, हो सकता है यहाँ भी 0 आ गया हो। तो ये नंबर क्या बन गया बोलो, 1000 बन गया। तो मतलब इसमें 1000 आ रहा, उसको माइनस करो, 1000 माइनस किया क्योंकि 1000 इसमें आ रहा, वो नहीं चाहिए। अच्छा, अब हमें जो नंबर चाहिए वो नॉट ग्रेटर देन 4000, मतलब 4000 चाहिए। अच्छा, जो आप नंबर ले रहे हो उनमें 4000 शामिल नहीं है, क्योंकि आप पहले प्लेस पर 4 को नहीं रख रहे हो। जब आप पहले प्लेस पर 4 को नहीं रख रहे हो, इसका मतलब इसमें 4000 शामिल नहीं है। अगर पहले प्लेस पर 4 आए, बाकी सब पे 0 आए, तब बनेगा ना 4000। तो इसका मतलब आप 1000 को हटा रहे हो क्योंकि 1000 इसमें शामिल था, है ना। ये, ये किस लिए, 1000 के लिए, क्योंकि 1000 इसमें शामिल था। लेकिन प्लस 1 करेंगे क्योंकि 4000 को आप इंक्लूड करना चाहते हैं और 4000 इन नंबर में इंक्लूडेड नहीं है। तो हमने क्या किया, जो हमारे 375 नंबर आए उसमें से 1 माइनस किया क्योंकि 1000 हटाना है, और 1 प्लस किया क्योंकि 4000 ऐड करना है। तो हमारा आंसर आ गया फिर वही 375, और यही हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया, है ना। 1 माइनस किया क्योंकि 1000 इनमें शामिल था, उसको नहीं लेना। 1 प्लस किया क्योंकि 4000 को शामिल करना था, तो उसको 1 प्लस किया, तो हमारा आंसर क्या आ गया बोलो, 375 आ गया। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, थोड़ा लैंग्वेज पे ध्यान रखना। अब देखो सेकंड में क्या है कि रिपीटिशन नॉट अलाउड है, तो फिर वही 4 डिजिट के नंबर चाहिए, तो पहले प्लेस को फिल करने के 3 वेज हो गए। ठीक है, पहले प्लेस को फिल करने के देखो 3 वेज हो गए, ध्यान दो, क्योंकि पहले प्लेस पर या तो 1 रखेंगे या 2 या 3। अब देखो दूसरे प्लेस को फिल करने के हमारे 4 वेज बचे, क्योंकि टोटल नंबर 5 थे, 5 में से आपने एक यहां रखा तो 4 वेज बचे। इसको फिल करने के लिए देखो एक नंबर यहां कम हो गया, एक यहां कम हो गया, 3 वेज बचे, और इसको फिल करने के लिए 2 वेज बचे। अब देखो ध्यान दो, यहां पर आंसर क्या आएगा, 3 into four into three into two, है ना, 12 इंटू सिक्स, मतलब 72 आंसर यहां पर आ रहा है। देखो ध्यान दो, अब क्या होगा कि 1000 इसमें शामिल नहीं होगा क्योंकि रिपीटेशन आप अलाउ नहीं कर रहे हैं, और 4000 को ला नहीं सकते क्योंकि रिपीटेशन अलाउ नहीं कर रहे हैं आप। 4000 आना चाहिए लेकिन 4000 इसमें आप नहीं ला सकते क्योंकि यहाँ पर आप रिपीटेशन नॉट अलाउड कर रहे हैं। तो रिपीटेशन नॉट अलाउड कर रहे हैं तो 4000 वैसे भी नहीं आएगा और 1000 इसमें आ नहीं रहा। तो यही अपने क्वेश्चन का फाइनल आंसर है 72, है ना। पहले प्लेस को फिल करने के 1 2 3 वेज, क्योंकि 4 रखेंगे नहीं, क्योंकि 4 रख दिया तो नंबर 4000 से बड़ा हो जाएगा और 0 रख नहीं सकते, तो 3 वेज। लेकिन आपने एक नंबर यहाँ रखा, टोटल नंबर 5 थे, एक कम हो गया इसके लिए 4 बचे, अब एक यहाँ रख दिया, एक यहाँ रख दिया, इसके लिए 3 बचे, अब 3 नंबर कम हो गया इसके लिए 2 बचे। तो हमारा फाइनल आंसर क्या हो गया बोलो, इस क्वेश्चन का 72 हो गया, अगर repetition of digit not allowed है तब। और अगर रिपीटिशन ऑफ डिजिट अलाउड है तो हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर कितना है बोलो, 375। तो ये हमने क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व किया। अच्छा क्वेश्चन है, करो सब बच्चे ध्यान से जल्दी इसको पहले।